बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी एक बहुत ही मज़ेदार से Turkish dessert की है जो कि है kunafa. Basically it's a vermicelli dessert made with cream and cheese. आज हम इसको बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से बनाएंगे और वो भी इसके लिए जो स्पेशल सेवइयाँ बनती हैं उससे नहीं, घर पे जो हमारे यहाँ आम तौर पे मौजूद होती हैं। रेसिपी बहुत ही आसान और सिंप्लीफाइड है और this is the authentic recipe for kunafa. तो रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने ली है 2 कप सेवइयाँ और इसको मैंने अच्छे से छोटा क्रश कर लिया है। आप हाथ से भी कर सकते हैं, चाहे तो ग्राइंडर से भी कर सकते हैं। कनाफे के लिए मार्केट में बहुत सी सेवइयाँ अवेलेबल हैं, लेकिन अगर हर किसी को अवेलेबल ना हो तो घर पे जो मौजूद हमारे यहाँ आम तौर पे सेवइयाँ आती है जिसे हम शीर खुरमा वगैरह बनाते हैं, वो हम यूज़ कर सकते हैं। इसको मैंने एक बाउल में शिफ्ट किया है और उसके बाद मैंने इसमें हाफ़ कप मेल्टेड बटर डाला है। अगर आपके पास मेल्टेड बटर नहीं है तो आप इसमें घी भी यूज़ कर सकते हैं। इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये एक दूसरे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और जब हम इसकी लेयर बनाएं तो इसकी लेयर आसानी से बन जाए। अब हम इसके लिए बनाएंगे क्रीम मिक्सचर। कुकिंग पॉट ले लें, उसमें 2 ग्लास मैंने मिल्क यूज़ किया है। मिल्क जो होल मिल्क हमारे घर आता है, जिसको खुला दूध भी कहते हैं, आप टेट्रा पैक भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें 2 टेबलस्पून चीनी डाली है। आप 3 टेबलस्पून भी डाल सकते हैं या जितना आपको जायका पसंद हो। चीनी के का पानी जो है उसको खुश्क होने तक पका लें और उसके बाद मैंने इसमें हाफ़ कप क्रीम डाली है। घर की मलाई भी आप यूज़ कर सकते हैं और टेट्रा पैक की भी। उसको इतना मिक्स कर ले कि लम्स फ्री हो जाए। और उसके बाद मैंने इसमें 3 tablespoon cornflour, half cup milk और उसको अच्छे से मिक्स करके हमने इस उबलते हुए दूध में डालना है इन पोर्शंस। और साथ साथ आपने चमचा हिलाते रहना है ताकि ये लम्स फ्री हो। आंच आपने हल्की रखनी है और उसको मिक्स करते रहना है जब तक कि ये थिक होना ना शुरू हो जाए। और इसकी कंसिस्टेंसी हमें तकरीबन इस किस्म की चाहिए। इसको हम साइड पे रख लेते हैं। अब एक डिश ट्रे लेते हैं। This is my favourite tray, इसलिए मैं बेकिंग इसी में करती हूँ। आप कोई भी जो आपके पास माइक्रोवेव सेफ हो ले लें। उसमें जो हमने बटर और सवैयों को मिला के एक मिक्सचर बनाया था उसकी पहली लेयर बना लेते हैं। लेयर को आपने अच्छे से इवन कर लेना है। अगर आपके पास ऑफ बैक स्पैचुला या कोई स्पून हो तो आप उससे इसको इवन कर ले, ग्लास की मदद से भी कर सकते हैं। वन लेयर बनाने के बाद हमने इस पर जितना जो क्रीमी मिक्सचर बनाया था वो डाल देना है और इसको भी इवन कर लें।
जो ऑथेंटिक रेसिपी है kunafa की, उसमें चीज़ ज़रूर यूज़ होती है। अगर आपके पास नहीं है तो आप ना यूज़ करें। मैंने मोज़रेला चीज़ यूज़ किया, उससे इसको टॉप कर लेते हैं। आप इसकी जगह फ़्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं इसकी टॉपिंग पे। और फिर हमने इसकी फ़ाइनल लेयर बनानी है उसी जो सवैयाँ और Butter का मिक्सचर था। इस लेयर को भी आप इवन कर लें और इसको आपने 150 डिग्रीज़ पर डबल रॉड पे फ़ैन ऑफ रखना है और 15 टू 20 मिनट इसको आपने बेक कर लेना है, जब तक कि सवैयों का कलर अच्छे से ब्राउन ना हो जाए। जब तक ये बेक होती हैं तब तक आप इसके लिए शुगर सिरप बना लें। शुगर सिरप बहुत ही आसान बनता है। आपने 1 कप ऑफ शुगर लेनी है, हाफ कप ऑफ वाटर, उसको बॉईल कर लें, थोड़ा सा उसमें कार्डमम पाउडर डाल लें, अगर आपके पास है तो आप Saffron भी डाल लें। और उसको बस इतना थिन कर लें कि वो ना बहुत ज़्यादा थिन हो और ना बहुत ज़्यादा थिक हो, जिस तरह कि आपको वीडियो में नज़र आ रहा है। और जब ये kunafa बेक होके आ जाए तो इस पे ऊपर से पोर कर लें। 10 मिनट इसको आपने रेस्ट देना है ताकि अच्छे से जितनी भी शुगर सिरप आपने डाली है एब्जॉर्ब कर ले। उसके बाद आप इसको dry fruits of your choice जो भी आपके पास अवेलेबल है उससे अच्छे से डेकोरेट कर लें। इसको गरम गरम सर्व करें और मुझे दुआओं में याद रखें। I hope आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इंशाल्लाह फिर किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ मैं हाज़िर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा। कमेंट, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। जिन लोगों ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मेरे चैनल की ग्रोथ के लिए आप लोगों की फ़ीडबैक और आपके अच्छे अल्फाज बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं।